स्वागत है आप सभी का Standup Classes पर। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए NAVY MR AIRFORCE GROUP Y के लिए मैथमेटिक्स सिंप्लीफिकेशन से कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन को लेकर आया हूँ। तो आप लोग क्वेश्चन को सॉल्व कीजिएगा और अपना अपना स्कोर कमेंट कीजिए, जिससे पता चल सके आप लोगों ने कितनी तैयारी कर रखी है। तो चलिए आज का क्लास स्टार्ट करते हैं।
पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन दिया है द वैल्यू ऑफ मान ज्ञात करना है under root zero point one यानी जीरो दशमलव एक का whole square plus zero point zero one का square plus zero point zero zero nine का square upon zero point zero one plus zero point zero zero one का वो square plus zero point zero zero nine का स्क्वायर। इसको सॉल्व करके इसको इसका आंसर बताना है। तो आप लोग पहला ऑप्शन देख लीजिए, ए दस स्क्वायर, बी दस, C zero point one and D zero point zero one. ठीक है, देखिए इसमें सिर्फ कैलकुलेशन है और कुछ नहीं है। कुछ सभी क्वेश्चन में सिंप्लीफिकेशन चैप्टर में सिर्फ कैलकुलेशन होता है और उसके से अलावा कुछ नहीं होता। तो कुछ ही क्वेश्चन थोड़ा टफ होते हैं, बाकी सब क्वेश्चन ईजी होते हैं, सिर्फ कैलकुलेशन पे बेस्ड होते हैं। ठीक है, आप लोग क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए और इसका आंसर कमेंट करते रहिए। चलिए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखिए जीरो पॉइंट वन का स्क्वायर क्या हो जाएगा, zero point zero one plus zero point zero one का स्क्वायर क्या हो जाएगा, zero point zero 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 one plus zero point zero zero nine का स्क्वायर क्या हो जाएगा, zero point zero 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 eight one upon zero point zero one का zero point zero zero one plus zero point zero zero one का zero point zero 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 one, ठीक है, plus zero point zero zero nine का हो जाएगा zero point zero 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 eight one. ठीक है, इतना आ गया, ये अंडर रूट में हो गया। ठीक है, अब इसको क्या करेंगे, ऐड करेंगे। ऐड करने, ऐड करेंगे, ऊपर वाले को भी ऐड करेंगे, नीचे वाले को भी ऐड करेंगे। तो करने देखिए कितना आएगा, तो सॉल्व करने पर आएगा आपका zero point zero one zero one eight one upon zero point zero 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 one zero one eight one. ठीक है, अब देखिए ये जीरो हटाने के लिए तो आप क्या कर सकते हैं, आप सौ से डिवाइड कर सकते हैं। सौ से डिवाइड, मान लीजिए दो जीरो इसमें से हटाना है, यहाँ से दशमलव यहाँ पर लगाना है, तो सौ से क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे। देखिए कितना आ जाएगा, zero point zero one zero one eight one upon zero point zero one zero one eight one upon hundred. Hundred ऊपर चला जाएगा, हंड्रेड कहाँ चला जाएगा आपका, ऊपर चला जाएगा। अब ये क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। आपका कितना बचेगा, अंडर रूट में हंड्रेड। अंडर रूट हंड्रेड का मान कितना होता है, दस होता है। दस आपका क्या हो जाएगा, फाइनल आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर कौन सा है आपका, बी है। बी आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या दिया है, अगला क्वेश्चन दिया है द सम ऑफ, क्या पूछ रहा है इसका, सम पूछ रहा है। क्या पूछ रहा है उसका, सम पूछ रहा है। कितना इसका जोड़ कितना होगा, zero point zero one plus zero point eight one plus one point under root one point two one and plus zero point zero zero nine. तो इस चारों को सम करना है, ऐड करना है इसको। तो आप लोग क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए। आपका ऑप्शन ए है टू पॉइंट वन, बी है two point one three, C है two point zero three and D है टू पॉइंट वन वन। ठीक है, आप लोग क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए। ओके, जल्दी सॉल्व कीजिए इसको।
देखिए जीरो पॉइंट जीरो वन का अंडर रूट क्या हो जाएगा, zero point one plus zero point eight one का क्या हो जाएगा, zero point nine plus one point two one का क्या हो जाएगा, वन पॉइंट वन, और इसका क्या हो जाएगा पॉइंट जीरो थ्री। अब इसको अगर एड करते हैं आप लोग तो आपका आएगा two point one three, two point one three इसका आंसर आएगा। एड करने पर एट, एट करेंगे जब आपको आप लोग तो इसका आंसर कितना आएगा टू पॉइंट वन थ्री, जो कि ऑप्शन नंबर कौन सा है, बी है। बी आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन कह रहा है three fifth of the square of a certain number is one hundred twenty six point one five, एक सौ छब्बीस दशमलव एक पाँच। कह रहा है कि इस संख्या के वर्ग का तीन बट्टे पाँच भाग एक सौ छब्बीस दशमलव पंद्रह है, तो संख्या क्या है, ठीक है, तो संख्या क्या है यही पूछ रहा है। तो आप लोग ऑप्शन देख लीजिए, दो सौ दस दशमलव दो पाँच, बी पचहत्तर दशमलव छः नौ, सी चौदह दशमलव पाँच एंड डी चौदह पाँच, एक सौ पैंतालीस, डी एक सौ पैंतालीस। तो आप लोग क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए। कह रहा है मान लीजिए किसी संख्या के वर्ग के अनुपात का, का तीन बटे पाँच भाग, मान लेते हैं संख्या क्या है एक्स स्क्वायर, मान लेते हैं संख्या एक्स है और संख्या का वर्ग एक्स स्क्वायर है, ठीक है, तो एक्स स्क्वायर का तीन बटे पाँच भाग यानी पूरे तीन बटे पाँच भाग कितना दिया है एक सौ छब्बीस दशमलव एक पाँच, एक सौ छब्बीस दशमलव एक पाँच दिया है, तो एक्स स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा एक सौ छब्बीस दशमलव एक पाँच गुणे पाँच बट्टे तीन, यानी तीन चौको बारह, तीन दूना छः दशमलव जीरो तीन पचे पंद्रह। अब इसे मल्टीप्लाई करेंगे पचास पच्चीस, पाँच दूना शून्य हो जाएगा, तो दो हो जाएगा, पाँच दूना दस, पाँच चौको बीस, यानी एक्स स्क्वायर बराबर आपका आ गया दो सौ दस दशमलव दो पाँच। एक्स स्क्वायर बराबर कितना आ गया आपका, एक्स स्क्वायर बराबर आपका आ गया दो सौ दस दशमलव दो पाँच, ठीक है। अब देखिए एक्स बराबर तब कितना आ जाएगा चौदह दशमलव पाँच, चौदह दशमलव पाँच इसका अंडर रूट निकालेंगे जब तो चौदह दशमलव पाँच आएगा, जो कि फाइनल आंसर हो जाएगा आपका सी, आपका क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर हो जाएगा, सी ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा सही आंसर हो जाएगा। अब देखिए अगले क्वेश्चन पे, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन दिया है the simplification of, the simplification of one upon eight plus one upon eight square plus one upon eight cube plus one upon eight पे power four plus one upon eight पे पावर फाइव, तीन डेसिमल तक मतलब पॉइंट तीन डेसिमल का डेसिमल के बाद तीन स्थान तक इसका मान बताना है, तो आप लोग इसका मान बताइएगा, ठीक है। देख लीजिए ऑप्शन देख लीजिए, A zero point one four three, B zero point one six three, C zero point two one five and D zero point seven one five. तो आप लोग इसका आंसर कमेंट कीजिए जल्दी से जल्दी, बिल्कुल सिंपल सा है। देखिए वन बाई एट को वन बाई एट लिख लीजिए, plus one by eight square को वन बाई सिक्सटी फोर लिख लीजिए, और वन बाई एट क्यूब का आपका हो जाएगा पाँच सौ बारह प्लस वन बाई एट और फोर आपका हो जाएगा चार चार छियानवे, और प्लस एट पे फाइव आपका हो जाएगा वन अपान बत्तीस हज़ार सात सौ अट्ठावन।
बत्तीस हज़ार सात सौ अट्ठावन, ठीक है, सात सौ अट्ठावन, ठीक है। एक मिनट थोड़ा कैलकुलेशन कर लेता हूँ। आठ छः अड़तालीस, आठ नौ बहत्तर, चार छिहत्तर, आठ सौ अड़सठ, सॉरी आठ सौ अड़सठ होगा, बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ हो जाएगा, हो जाएगा। वन अपान बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ, एक बट्टे सात बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ होगा, ठीक है। अब देखिए इसको दशमलव में चेंज कर लेते हैं, सबको डिवाइड कर देते हैं, सबके सबके हर से इसके अंश में क्या कर देते हैं, भाग देते हैं। तो देखिए दशमलव में चेंज करने पर कितना आएगा, देखिए जब दशमलव में चेंज करेंगे तो आपका आएगा zero point one two five plus zero point one five six two five इसका आएगा, ठीक है। अब इसको डिवाइड करेंगे तो आपका आएगा zero point one zero zero one four five three one three plus जी, इसको जब डिवाइड करेंगे वन अपॉइंट एक बटे चार हज़ार छियानवे जब भाग देंगे तो आपका आएगा जीरो पॉइंट जीरो जीरो दो चार चार एक चार। अब प्लस जब ये एक एक बट्टे बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ को डिवाइड करेंगे तो आपका आएगा zero point zero zero eight three zero five two. आप इसको कैलकुलेट करेंगे तब आपका तीन अंक तक जो डेसिमल आएगा, तीन अंकों तक वो उसका डेसिमल आएगा आपका zero point one four three. Zero point one four three आपका क्या हो जाएगा, फाइनल आंसर हो जाएगा। तो थोड़ा सा कैलकुलेशन थोड़ा सा लेंथी है, इसलिए मैंने कैलकुलेशन को किया नहीं है क्योंकि वीडियो लंबा हो जाएगा, तो आप लोग इसको कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। तो इतना ही आपका तीन डेसिमल तक आपका इतना ही आएगा zero point one four three. Okay, तो, तो आपका ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए आपका हो जाएगा, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन देखिए, if the sum and difference of two numbers, यदि दो संख्याओं का योग और तथा अंतर क्रमशः बीस और आठ है, then the difference of their square is, तब कह रहा है उनके वर्गों का अंतर क्या होगा। यही बताना बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन है। आप लोग ऑप्शन देख लीजिए, ए बारह, बी अट्ठाईस, सी अस्सी, डी एक सौ साठ, ठीक है। तो जल्दी से आप लोग क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए। देखिए दो संख्याओं का योग कितना है, बीस है। मान लेते हैं दोनों संख्या क्या है, एक्स प्लस वाई क्या है, बीस है। अंतर कितना है आपका, एक्स माइनस वाई बराबर कितना है, आठ है। इसको सॉल्व करेंगे तो टू एक्स एट कर देते हैं, कट जाएगा अट्ठाईस, एक्स बराबर कितना आ गया आपका, एक्स बराबर आपका आ गया चौदह, तो वाई बराबर कितना हो जाएगा आपका, वाई बराबर आपका हो जाएगा सिक्स। चौदह रखेंगे इसको बराबर को उधर भेजेंगे तो बीस माइनस चौदह कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। वाई बराबर छः, एक्स बराबर चौदह। अब कह रहा है इसका स्क्वायर का अंतर, तो x square minus y square यानी चौदह स्क्वायर माइनस छः स्क्वायर यानी एक सौ छियानवे माइनस छत्तीस बराबर एक सौ साठ। एक सौ साठ आंसर आपका क्या हो जाएगा, एक सौ साठ क्या हो जाएगा आपका फाइनल आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर कौन सा है, डी है। डी आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन थोड़ा सा दिखने में थोड़ा टफ लग रहा है, लेकिन बिल्कुल ईजी सा क्वेश्चन है। देखिए चार सही ग्यारह बटे पंद्रह प्लस पंद्रह बटे इकहत्तर का स्क्वायर माइनस चार सही ग्यारह बटे पंद्रह, पंद्रह है, सो देख लीजिएगा थोड़ा, ये चार सौ ग्यारह बटे पंद्रह माइनस पंद्रह बटे इकहत्तर का होल स्क्वायर, ठीक है। तो कह रहा है ये किसके बराबर होगा, चार सौ ग्यारह बटे पंद्रह, यहाँ आप देख लीजिएगा चार सौ ग्यारह बटे पंद्रह है, यहाँ पे भी चार सौ ग्यारह बटे पंद्रह प्लस पंद्रह बटे इकहत्तर है, ठीक है। तो देखिए आप लोग ऑप्शन देख लीजिए A one B two C three D four. आप लोग क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, इसका आंसर कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा देख ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर पंद्रह चार से ग्यारह बटे पंद्रह है। अब देखिए A square minus B square का फार्मूला बना है, A square minus B square का फार्मूला बना है कि नहीं बना है, बना है। तो इसको क्या होता है, ए प्लस बी और ए माइनस बी, तो ए प्लस बी और ए माइनस बी करेंगे, यानी चार से ग्यारह बटे पंद्रह प्लस पंद्रह बटे इकहत्तर प्लस चार सौ ग्यारह बटे पंद्रह माइनस पंद्रह बटे इकहत्तर। ये तो पहला हुआ, पहला में एक कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। मैं यहीं पर डायरेक्ट कर देता हूँ इसका। देखिए जब माइनस वाला करेंगे चार सौ ग्यारह बटे पंद्रह प्लस पंद्रह बटे इकहत्तर माइनस चार सौ ग्यारह बटे पंद्रह प्लस या माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा पंद्रह बटे इकहत्तर, तो ये कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पे बचेगा चार सौ ग्यारह बटे पंद्रह, यहाँ पे पंद्रह बटे इकहत्तर, यानी दो गुणे पंद्रह बटे इकहत्तर, यहाँ दो गुणे चार सौ ग्यारह बटे पंद्रह आपका इतना बचेगा, ठीक है। अब देखिए दो गुणे चार सौ ग्यारह बटे पंद्रह एक ब्रैकेट में बचेगा, दूसरे ब्रैकेट में बचेगा दो गुणे पंद्रह बटे इकहत्तर। अब देखिए पंद्रह चौको साठ, साठ दस इकहत्तर, इकहत्तर बटे पंद्रह, दो गुणे दो गुणे इकहत्तर बटे पंद्रह गुणे दो गुणे पंद्रह बटे इकहत्तर, यही आपका आएगा दो गुणे इकहत्तर बटे पंद्रह गुणे दो गुणे पंद्रह बटे इकहत्तर, कैंसिल हो जाएगा, बचेगा दो दूनी चार, चार आपका क्या हो जाएगा, फाइनल आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर कौन सा आपका डी है, डी आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आपके होमवर्क के रूप में है, आप लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और इसका आंसर कमेंट करेंगे। बढ़िया क्वेश्चन है, तो आप लोग इसको सॉल्व कीजिएगा और इसका आंसर कमेंट कीजिएगा, मैं सबका रिप्लाई दूंगा कि किसका सही है किसका नहीं सही है। देखिए under root six plus under root ten minus under root twenty one minus under root thirty five, तो इसको जोड़ना और घटाना है, चाहे तो आप लोग तो आप लोग चाहें इसको इसका अंडर रूट सिक्स निकाल सकते हैं, अंडर रूट टेन का मान निकाल सकते हैं, अंडर रूट ट्वेंटी वन का या अंडर रूट थर्टी फाइव का मान निकाल के सॉल्व कर सकते हैं, या जैसे आपकी मर्जी हो वैसे सॉल्व कर सकते हैं। आप लोग ऑप्शन देख लीजिए, ए सत्ताईस, बी अट्ठारह, सी चालीस, डी दस, ठीक है। तो आप लोग इसको आराम से सॉल्व कर लीजिएगा, इसका आंसर जरूर कमेंट कीजिएगा, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या दिया है, अगला क्वेश्चन दिया है the value of under root four cube plus fifteen का स्क्वायर का होल क्यूब, इसका मान बताना है। बहुत ईजी सा क्वेश्चन है, ऑप्शन देख लीजिए आप लोग, ए चार हज़ार नौ सौ तेरह, बी चार हज़ार तीन सौ तेरह, सी चार हज़ार एक सौ तिरानवे, डी तीन हज़ार चार सौ तीन हज़ार नौ सौ तैंतालीस। तो आप लोग क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए, बहुत ईजी क्वेश्चन है, बिल्कुल दस सेकंड का क्वेश्चन है, आप लोग इसको सॉल्व कर सकते हैं।
आराम से आप लोग क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। देखिए चार का क्यूब क्या होता है? सिक्सटी फोर, पंद्रह का स्क्वायर क्या होता है? दो सौ पच्चीस, अंडर रूट का होल क्यूब, दोनों रूट कितना आएगा? दो सौ नवासी अंडर रूट होल क्यूब। दो सौ नवासी किसका स्क्वायर है? सत्रह का, तो कितना हो जाएगा? सत्रह, सत्रह का क्या हो जाएगा? क्यूब, सत्रह का क्यूब कितना होगा? मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आएगा चार हज़ार नौ सौ तेरह, चार हज़ार नौ सौ तेरह आपका क्या हो जाएगा? फाइनल आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर कौन सा है? ए है, ए आपका क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन देखिए, द सिंप्लीफिकेशन ऑफ इसका जीरो पॉइंट सिक्स थ्री पे बार plus zero point three three seven पे बार plus zero point eight zero पे बार। इसको सिक्सटी थ्री नहीं पढ़ेंगे, इसको पढ़ेंगे जीरो पॉइंट सिक्स थ्री पढ़ते हैं, ठीक है। आप लोग कभी गलती मत कीजिएगा पढ़ने में, इसको जीरो पॉइंट सिक्स थ्री पढ़ते हैं, ना कि sixty three. Zero point six three पे बार plus zero point three seven पे बार plus zero point eight zero पे बार। तो इसको सॉल्व करना है और इसका आंसर दे आप लोग कमेंट ऑप्शन देख लीजिए, वन पॉइंट एट जीरो पे बार, B one point eight one पे बार, C one point seven nine पे बार and D one point eight zero. तो आप लोग चारों ऑप्शन देख लीजिए और जो भी ऑप्शन आपको सही लगे उसको कमेंट कीजिए। देखिए सबसे पहले क्या करेंगे, जीरो पॉइंट सिक्सटी थ्री को zero point six three dot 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 लिख सकते हैं। इसका मतलब ये होता है कि इसको जितना बार लिखा है इसको चाहे अनंत बार लिख सकते हैं, या zero point three seven three seven plus dot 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 लिख सकते हैं और इसको लिख सकते हैं zero point eight zero eight zero dot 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 लिख सकते हैं। जब इसको ऐड करेंगे तो आपका आएगा one point eight one eight zero, ठीक है। अब इस क्या कि eight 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 point one point eight one eight zero, यानी वो इसका इसको आप लोग लिख सकते हैं वन पॉइंट एट वन पे बार, वन पॉइंट एट वन पे बार आप लोग लिख सकते हैं, ठीक ना। तो आप लोग क्या लिखेंगे, वन पॉइंट एट वन पे बार आपका क्या हो जाएगा, फाइनल आंसर हो जाएगा। वन पॉइंट एट वन पे बार आपका क्या हो जाएगा, फाइनल आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए आज के क्लास में बस इतना ही, यहाँ पे चैप्टर समाप्त होता है। अब नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट किया जाएगा, कोई नया चैप्टर स्टार्ट किया जाएगा, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद।